प्राचीन यूनानियों में बुद्धि की देवी एथेन के बारे में कहा जाता है कि वह उल्लू का रूप धारकर पृथ्वी पर आई हैं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
भारतीय पौराणिक कहानियों में भी यह उल्लेख मिलता है कि उल्लू धन की देवी लक्ष्मी का वाहन है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो नानजी भाई अभी आएगा रोड पे।
उल्लू एक ऐसा पक्षी है जिसे दिन की अपेक्षा रात में अधिक स्पष्ट दिखाई देता है। ये अपनी गर्दन पूरी घुमा सकता है। इसके कान बेहद संवेदनशील होते हैं। रात में जब इसका कोई शिकार, जानवर थोड़ी सी भी हरकत करता है तो इसे पता चल जाता है और यह उसे दबोच लेता है। इसके पैरों में टेढ़े नाखूनों वाली चार-चार अंगुलियां होती हैं, जिससे इसे शिकार को दबोचने में विशेष सुविधा मिलती है। चूहे इसका विशेष भोजन है। उल्लू लगभग संसार के सभी भागों में पाया जाता है। जिन पक्षियों को रात में अधिक दिखाई देता है, उन्हें रात का पक्षी Nocturnal Birds कहते हैं। बड़ी आंखें बुद्धिमान व्यक्ति की निशानी होती है और इसलिए उल्लू को बुद्धिमान माना जाता है। हालांकि ऐसा जरूरी नहीं है, पर ऐसा विश्वास है। यह विश्वास इस कारण है क्योंकि कुछ भारतीय पौराणिक कहानियों में भी यह उल्लेख मिलता है कि उल्लू धन की देवी लक्ष्मी का वाहन है और इसलिए वह मूर्ख नहीं हो सकता है। हिंदू संस्कृति में माना जाता है कि उल्लू समृद्धि और धन लाता है। कुछ देशों में प्रचलित पौराणिक कहानियों में उल्लू को बुद्धिमान माना गया है। उल्लू के पास बड़ी, आगे की ओर आंखें और कान के छेद, एक बाज जैसी चोंच, एक सपाट चेहरा और आमतौर पर प्रत्येक आंख के चारों ओर पंखों का एक विशिष्ट चक्र, एक चेहरे की डिस्क होती है। इस डिस्क को बनाने वाले पंखों को अलग-अलग दूरी से उल्लुओं के असममित रूप से रखे गए कान के गुहाओं पर तेजी से ध्यान केंद्रित करने के लिए समायोजित किया जा सकता है। शिकार के अधिकांश पक्षियों के सिर के किनारों पर आंखें होती हैं, लेकिन उल्लू की आगे की ओर की आंखों की त्रिविम प्रकृति कम रोशनी शिकार के लिए आवश्यक गहराई की धारणा की अधिक समझ की अनुमति देती है। हालांकि उल्लुओं के पास दूरबीन दृष्टि होती है, उनकी बड़ी आंखें उनकी जेब में टिकी होती हैं, जैसा कि अधिकांश अन्य पक्षियों में होता है, इसलिए उन्हें अपने पूरे सिर को देखने के लिए बदलना चाहिए। चूंकि उल्लू दूरदर्शी होते हैं, इसलिए वे अपनी आंखों के कुछ सेंटीमीटर के भीतर कुछ भी स्पष्ट रूप से नहीं देख पाते हैं। उल्लू द्वारा पकड़े गए शिकार को फिलोप्लुम्स के उपयोग से महसूस किया जा सकता है, चोंच और पैरों पर बालों के समान पंख जो महसूस करने वाले के रूप में कार्य करते हैं। उनकी दूरदृष्टि विशेष रूप से कम रोशनी में असाधारण रूप से अच्छी है।
प्राचीन यूनानियों में बुद्धि की देवी एथेन के बारे में कहा जाता है कि वह उल्लू का रूप धारकर पृथ्वी पर आई हैं। लैंगिक द्विरूपता एक प्रजाति के नर और मादा के बीच एक शारीरिक अंतर है। मादा उल्लू आमतौर पर नर से बड़ी होती हैं। आकार द्विरूपता की डिग्री कई आबादी और प्रजातियों में भिन्न होती है और इसे विभिन्न लक्षणों के माध्यम से मापा जाता है, जैसे कि विंग स्पैन और बॉडी मास। कुल मिलाकर मादा उल्लू पुरुषों की तुलना में थोड़ी बड़ी होती हैं, उन कारणों से जो पूरी तरह से सहमत नहीं हैं। एक सिद्धांत से पता चलता है कि चयन ने पुरुषों को छोटा कर दिया है क्योंकि यह उन्हें कुशल वनवासी बनने की अनुमति देता है। प्रजनन काल में अधिक भोजन प्राप्त करने की क्षमता लाभप्रद होती है। कुछ प्रजातियों में मादा उल्लू अपने अंडे के साथ अपने घोंसले में रहती है, जबकि नर की ज़िम्मेदारी होती है कि वह भोजन को घोंसले में वापस लाए। यदि भोजन की कमी है तो नर पहले मादा को खिलाने से पहले खुद को खिलाता है। छोटे पक्षी जो फुर्तीले होते हैं, उल्लुओं के भोजन का एक महत्वपूर्ण स्रोत हैं। मादाओं की तुलना में छोटे होने के बावजूद नर बिलविंग उल्लुओं में मादाओं की तुलना में लंबे समय तक पंख वाले होते हैं। इसके अलावा उल्लुओं को उनके शिकार के समान आकार के रूप में देखा गया है। यह अन्य शिकारी पक्षियों में भी देखा गया है, जो बताता है कि छोटे शरीर और लंबे पंखों वाले उल्लू को बढ़ी हुई चपलता और गति के कारण चुना गया है, जो उन्हें अपने शिकार को पकड़ने की अनुमति देता है। उल्लू विशेष श्रवण कार्य और कान के आकार का प्रदर्शन करते हैं, जो शिकार में भी सहायता करते हैं। वे कुछ प्रजातियों में खोपड़ी पर विषम कान प्लेसमेंट के लिए विख्यात हैं। उल्लुओं के या तो आंतरिक या बाहरी कान हो सकते हैं, जिनमें से दोनों विषम हैं। उल्लू के मध्य या आंतरिक कान तक विषमता का विस्तार करने की सूचना नहीं मिली है। उल्लू के पंख का रंग स्थिर बैठने और पर्यावरण में घुलने मिलने की क्षमता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिससे यह शिकार के लिए लगभग अदृश्य हो जाता है।